स्वागत है आप सबका U_Crypto परिवार में। तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं आइस नेटवर्क के बारे में। बहुत बड़ा अपडेट आ चुका है आइस नेटवर्क से रिलेटेड, डिस्ट्रीब्यूशन से रिलेटेड है, ऑडिट से रिलेटेड है, ContractAddress से रिलेटेड है। और ये इतना बड़ा अपडेट है कि इससे क्या हो सकता है फ्यूचर में, आइस के बारे में क्या हो सकता है, क्या इसकी लिस्टिंग रेनेक, omega, avive इनसे ज्यादा हो सकती है, इस बात पर आज हम चर्चा करने वाले हैं। ये रिसेंटली लॉन्च हुए तो इन्हीं के साथ हम कंपेयर कर लेते हैं। तो क्या इसकी लिस्टिंग आइस की इससे ज्यादा हो सकती है, ये बहुत बड़ा सवाल है। बहुत लोगों के मन में ये डाउट है क्या लिस्टिंग होने वाली है और ऑडिट किसने ऑडिट किया है, certik ने ऑडिट किया है, ऑडिट कंप्लीट हो चुका है। तो इस पर बहुत डिटेल में आज चर्चा करने वाले हैं हम लोग। उसके बाद में हम चर्चा करेंगे PXR network. PXR network भी अभी लिस्टिंग की बात कर रहा है, इन्होंने लिस्टिंग का डेट भी बता दिया है, किस एक्सचेंज पे लिस्टिंग होने वाला उसकी भी जानकारी इन्होंने दे दी है। तो ये सारी बातें जो भी है PXR और आइस से रिलेटेड आज के वीडियो सेशंस में कवर कर दी जाएगी। स्वागत है आप सबका आपका चैनल U_Crypto, crypto की दुनिया, फ्री माइनिंग की दुनिया। जो लोग चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और पुराने followers bell icon all set पे दबा दीजिए। अभी बात करते हैं मरीना प्रोटोकॉल के बारे में। जो लोग मरीना प्रोटोकॉल में काम कर रहे हैं उनके लिए एक न्यूज बता देता हूं। देखो यहाँ पर ऐड नहीं चल रहे थे, तो अभी आपको क्या करना है, प्ले स्टोर में जाना है, आपका ऐप अपडेट कर लेना है। और ऐप अपडेट करने के बाद में अभी देखो ऐप अपडेट हो गया। अभी ये वीडियोस आप देख सकते हो और आपका जो रिवॉर्ड है मिल रहा था पी सर्फ, आपको डबल मिल सकता है। और ये जो टोकन था पी बे, ये टोकन हमें नहीं मिल रहा था, तो अभी ऐड देखकर दिन के 5 ऐड देखने को मिलते हैं, तो 5 ऐड देखकर आप ये टोकन भी जमा कर सकते हो। तो जो लोग इसमें काम कर रहे हैं रेफर कर लीजिए, स्पीड बढ़ा लीजिए और ऐड देख के पी बे टोकन्स भी जमा कर लीजिए, क्योंकि हमें मालूम नहीं है फ्यूचर में क्या होने वाला है, किसी को कुछ मालूम नहीं होता। शायद पी बे का रेट भी ज्यादा हो जाए पी सर्फ से ज्यादा। दो टोकन्स मिल रहे हैं हमें इसमें, तो दोनों के दोनों हम गेन करने की कोशिश करेंगे। तो पी पे टोकन सिर्फ ऐड देखने पर मिलते हैं, ना रेफर पे मिलते हैं, ना माइनिंग पे मिलते हैं। फ्यूचर में दोनों के रेट भी सेम हो सकते हैं या कम ज्यादा भी हो सकते हैं, तो इसमें अच्छे से काम कर लेना मरीना प्रोटोकॉल में। अब बात करते हैं Athene नेटवर्क के बारे में। Athene नेटवर्क में एक गिव अवे चल रहा है, तो इस गिव अवे में आपको क्या करना होता है, Athene के ट्विटर हैंडल को फॉलो करना होता है, उनकी ये पिन पोस्ट है उसको कोट करना होता है, उसको रिट्वीट करना होता है, वो करना होता है। और ये एक फॉर्म है, ये फॉर्म फिलअप करना होता है आपको। तो ये फॉर्म में आपको क्या लिखना है, आपका ट्विटर यूजर नेम लिखना है, आपका ईमेल एड्रेस डालना है जिससे आप Athene नेटवर्क में लॉगिन हुए वो ईमेल एड्रेस डालना होता है। और यहाँ पर आप जो ट्वीट करते हो उसकी लिंक यहाँ पर डालनी होती है और ये फॉर्म सबमिट करना होता है। तो इतना कर लीजिए, आपको 200 जेम्स मिलेंगे आज और कल, सिर्फ 2 दिन है आपके पास टाइम, तो ये कंप्लीट कर लेना। और जो लोग नए लोग हैं, आपको परेशानी आ रही है तो इसकी वीडियो हमारी बेसिक चैनल्स पे आपको मिल जाएगी, वहां पर जाके ये वीडियो देख लेना और इसमें पार्टिसिपेट कर लेना। अब बात करते हैं PXR नेटवर्क के बारे में। PXR नेटवर्क में पहले ये ट्वीट आ गया था इनका, क्या ट्वीट था इनका, 5 दिन में ContractAddress आ रहा है, 15 जनवरी को इनका ContractAddress आ रहा है। तो ये ट्वीट इन्होंने फिर से डाल दी, the wait is almost over, in just 5 days the PXR contract address will be released, get ready mining world. ठीक है, तो 5 दिन में ContractAddress आ रहा है। लेकिन आज सुबह, आज सुबह क्या ट्वीट आ गई इनकी, ये ट्वीट आ गई, exciting developments on नेटवर्क। क्या डेवलपमेंट हो रही है? सेव द डेट जनवरी थर्टी फर्स्ट, मतलब पंद्रह दिन के बाद जनवरी थर्टी फर्स्ट को क्या आ रहा है? Get ready to launch of PXR crypto wallet. तो इनका क्रिप्टो वॉलेट भी आने वाला है। यहां तक आ गए बात, ठीक है। यहां पर इन्होंने फिर से रिपीट कर दिया पंद्रह जनवरी को हमारा CONTRACTADDRESS आ रहा है, लेकिन उसके बाद में आगे क्या लिखा है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए आगे लिखा है उन्होंने अप्रैल 24, क्या लिखा है? अप्रैल 2024 को PXR trading kicks off on OKX exchange. तो OKX exchange पर PXR लिस्ट हो रहा है दोस्तों, बहुत अच्छी बात है। अभी कितना बचा है? फरवरी, मार्च, अप्रैल, बस तीन महीने का टाइम है। तीन महीने के बाद हम PXR withdrawal कर सकते हो। तो जो लोग इसमें माइनिंग कर रहे हैं अच्छे से माइनिंग कर लेना। अभी नए लोग जुड़ सकते हैं या नहीं जुड़ सकते मुझे मालूम नहीं है। अब बात करते हैं आइस के बारे में। आइस का ये ट्वीट आ गया है, बहुत बढ़िया ट्वीट है, सब में डिटेल चर्चा करेंगे और रेट क्या निकल सकता है इस पर हम आज बात करेंगे। तो क्या है, the ICE contract audit has been finalised, इसका CONTRACTADDRESS फाइनलाइज हो चुका है। द डिस्ट्रीब्यूशन स्टार्ट सून, बहुत जल्दी डिस्ट्रीब्यूशन आने वाला है। Double check and make sure BSC address is correct, तो आपका एड्रेस ठीक है या नहीं है वो चेक कर लीजिए। ये सब तो हमने वीडियो बना लिया। हमारे U_Crypto फैमिली से जितने लोग हैं सबका एड्रेस करेक्ट है। ओके, यहाँ तक फाइनल हो गया। अभी ऑडिट हो चुका है, तो ऑडिट किसने किया है और उसका क्या फायदा होने वाला है, रेट ज्यादा निकलने में क्या फायदा होने वाला है, तो इसका ऑडिट किया है सर्टिक ने। किसने किया है ऑडिट? इसका सर्टिक ने ऑडिट किया है। सर्टिक ये कंपनी है, इसने इसका ऑडिट किया है। तो अभी ये सर्टिक क्या है, सर्टिक ने ऑडिट करने से क्या होता है, इस पर मैं आपको डिटेल जानकारी बता देता हूं। देखो, cryptocurrency में बॉस कौन है, cryptocurrency में cryptocurrency के कॉइन्स में बॉस कौन है, आप बता दीजिए कौन है बॉस, लीडर कौन है, दादा कौन है, नंबर वन कौन है cryptocurrency कॉइन्स में। तो नंबर वन होता है bitcoin, ठीक है। सबसे नंबर वन कौन है क्रिप्टो में? bitcoin. वो बॉस है, वो रहेगा और वो रहना भी चाहिए, ठीक है। उसी तरह से cryptocurrency के एक्सचेंजेस पर जाते हैं। एक्सचेंजेस कितने एक्सचेंजेस है, कैराकैन है, क्यू कॉइन है, OKX है, हुबी है, लेकिन नंबर वन पे कौन है? कौन है नंबर वन पे? बॉस कौन है, दादा कौन है, लीडर कौन है? बाइनेंस। समझ गए, एक नंबर बाइनेंस है। वैसे ही ऑडिट की कंपनीज होती है, बहुत सारी कंपनीज होती है, हेलबॉन है, हैकबन है, बहुत सारी कंपनीज है, लेकिन इन सब में लीडर होता है सर्टिक। सर्टिक सबसे अच्छा ऑडिट करता है। cryptocurrency की जितने भी फर्म्स है, सबसे एक नंबर की कंपनी, एक नंबर का फर्म जो है ऑडिट करने वाला cryptocurrency का, तो वो है सर्टिक। सर्टिक ने अब तक बहुत लोगों के ऑडिट किए, रिसेंटली किया वो ऑडिट है इसका core, core का ऑडिट भी सर्टिक ने ही किया था। लास्ट में आप देख लीजिएगा किस किस का ऑडिट किया है इन्होंने, बहुत लोगों का ऑडिट किया है। देखो इन्होंने ऑडिट किया है, बाइनेंस का ऑडिट किया है, OKX का ऑडिट किया है, हुबी का ऑडिट किया है, इन सब का ऑडिट सर्टिक ने ही किया है दोस्तों। तो अभी सर्टिक के ऑडिट में हम जाके देख लेते हैं कि कितना स्कोर है, क्या है, आइस का क्या क्या डेवलपमेंट है। तो सर्टिक के साइट पे चले जाते हैं हम, सर्टिक के साइट पे चले आगे। देखो सिक्योरिटी स्कोर अभी तक अवेलेबल नहीं है, लेकिन कोड सिक्योरिटी इनका कंप्लीट हो चुका है। पंद्रह फाइल्स होते हैं वो कंप्लीट करने होते हैं, ठीक है। तो पंद्रह में से उसमें फॉल्ट जिसमें नजर आया तो छह मेजर फॉल्ट्स नजर आए थे, उसमें से दो बचे हैं, चार उन्होंने क्लियर कर दिए। मीडियम एक था वो भी क्लियर कर दिया, सात माइनर फॉल्ट्स थे वो भी क्लियर कर दिए, एक इनफॉर्मल फॉल्ट था वो भी क्लियर कर दिया, क्रिटिकल एक भी फॉल्ट नहीं था, मतलब जिसकी वजह से ऑडिट रिजेक्ट हो सकता था, आइस कॉइन रिजेक्ट हो सकता, ऐसा एक भी फॉल्ट नहीं था। तो ये ऑडिट है इसका, ठीक है। तो आप देख लो अभी ये स्कोर है, ये स्कोर पर मैं बात करता हूँ, ये स्कोर पर बहुत कुछ डिपेंड होने वाला है। अभी इसी का ऑडिट अगर हम कंपेयर कर लेते तो core का ऑडिट कंपेयर कर लीजिए। तो core का ऑडिट देखिए, core का स्कोर कितना है, नाइंटी, 90 स्कोर है core का, ठीक है। बाइनेंस का भी इसने कर लिया था, तो बाइनेंस का स्कोर क्या है ये भी हम लोग देख लेते हैं। तो बाइनेंस का स्कोर है 92, कितना है बाइनेंस का 92। omega का भी ऑडिट किया था, तो omega का ऑडिट किया था, omega का स्कोर कितना है 65, दिख रहा है 65। तो अभी इसका ऑडिट आधा हो चुका है, आधा बचा है, सिक्योरिटी स्कोर आने वाला है। तो दोस्तों अगर इसका सिक्योरिटी स्कोर अबव, अबव 80 आता है तो बहुत सारे चांसेस है 0.5 से भी लिस्ट हो सकता है। अगर इसका सिक्योरिटी स्कोर अबव 90, 92, 93 आ जाता है तो ये वन डॉलर के आसपास हो जाएगा। वन डॉलर भी हो सकता है, लेकिन वन डॉलर के आसपास हो जाएगा, 0.8 तक भी आ सकता है। ये बहुत सारा डिपेंड होता है, क्योंकि certik अगर किसी चीज का ऑडिट करता है, इन्वेस्टर्स अलग नजरिया से इसकी तरफ देखते हैं। इन्वेस्टर्स जो भी आने वाले इसमें फंड्स डालने वाले वो अलग नजरिया से देख सकते हैं इसमें। और बहुत सारी चीजें होती है रेट के डेवलपमेंट होने के, मतलब उनका यूज केसेस, उनका पार्टनरशिप्स, मार्केट सर्कुलेशन में कितने कॉइन्स लाते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होता है, स्टेकिंग पर कितने कॉइन्स जाते हैं, तो ये सब चीज होता है। लेकिन certik audit करता है तो certik audit से भी कुछ ना कुछ फर्क पड़ता है रेट पर। तो बहुत चांसेस है इसका कि ये रेनेक, omega और avive से तो अच्छा लिस्टिंग हुआ, 0.5 से होगा चांसेस कम है, लेकिन 0.3 से मैक्सिमम होने के इसके चांसेस लग रहे हैं, क्योंकि इसका ऑडिट certik कर रहा है और इसका स्कोर अच्छा आना चाहिए। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन दबा देना ताकि आपको सारी नोटिफिकेशंस टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। अगर आपको मेरा टेलीग्राम चैनल, उसके साथ मेरा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना है या मुझे ट्विटर पे फॉलो करना है तो इन सब की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। यहीं पे विदा लेता हूं, कल फिर मिलेंगे इसी टाइम पर। Bye bye friends, see you.